नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका learn english easily में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए डेली लाइफ में यूज़ होने वाले कुछ सेंटेंसेस लाई हूँ, तो चलो देखते हैं। I hope this video will be beneficial for you. So without wasting time let's start. Friends, आज की वीडियो में हम जो सेंटेंसेस लर्न करेंगे हिंदी टू इंग्लिश, वो कुछ ऐसे हैं। ये सेंटेंस हम अपने डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। तो चलो देखते हैं सेंटेंस। समय आने पर छोड़ दूंगा, समय आने पर मैं सब कुछ बता दूंगा, या समय आने पर चले जाऊंगा। इसके हमें हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन। फ्रेंड्स, पर मैं आपके लिए इसमें भी एक ट्विस्ट लाई हूँ। इसमें हम एक एडवांस स्ट्रक्चर यूज़ कर रहे हैं। वो एडवांस स्ट्रक्चर है in the course of time, in the course of time plus. Friends, ये बताओ सबसे पहले कि in the course of time क्या है। जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताओ in the course of time क्या है। फ्रेंड्स, तो मैं आपको बताती हूँ, in the course of time हमारा एडवांस स्ट्रक्चर है जिसकी हेल्प से हम अपने सेंटेंस फॉर्म करेंगे। तो चलो देखते हैं example. Friends, in the course of time का मतलब होता है when the time comes, when the time comes. तो चलो एग्जाम्पल की हेल्प से क्लियर करते हैं इस डाउट को भी, कैसे हम इस वर्ड को एग्जाम्पल में यूज़ करेंगे। तो चलो एग्जाम्पल देखते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है, समय आने पर आपको सब कुछ बता दूंगा। समय आने पर आपको सब कुछ बता दूंगा। इसकी इंग्लिश में ट्रांसलेशन होगी in course of time I will tell you everything. In course of time I will tell you everything. Friends, first in course of time तो हमारा एडवांस स्ट्रक्चर हो गया, और साथ हमारा सेंटेंस क्या हुआ, I will tell you everything. हमारे सेंटेंसेस में I will tell you everything, in course of time I will tell you everything. तो चलो आगे देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, समय आने पर मैं चला जाऊंगा। समय आने पर मैं चला जाऊंगा। In course of time I will go. In course of time I will go. Next example है, समय आने पर मैं ये ले लूँगा। समय आने पर मैं ये ले लूँगा। When the time comes I will take this. When the time comes I will take this. Friends, I hope आपके डाउट्स क्लियर हो गए। फ्रेंड्स, अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बताइए। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको और ऐसे सेंटेंस और वर्ड्स लर्न करने हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए learn english easily, क्योंकि मैं रोज़ आपके लिए इस टाइप के वर्ड्स और सेंटेंसेस लाती रहती हूँ जो आपको अपने इंग्लिश इंप्रूव करने में हेल्प करे। Thanks for watching, have wonderful day, keep growing with learn English easily.